हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और आज है तेरह मार्च और आज है दोस्तों संडे। और आज जो है आप सभी के लिए कुछ वैकेंसीज़ की नोटिफिकेशन यहाँ पे लेकर आया हूँ। तो आपको बताइए कि संडे वाले दिन आपके लिए रोज़गार समाचार मैं लेकर आता हूँ यहाँ पे। तो आज आ, कुछ जो है नोटिफिकेशन आपको मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, जहाँ पे जो है वैकेंसीज निकली हुई हैं और आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो जल्दी से मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाऊंगा यहाँ पे, और उन सभी नोटिफिकेशन का जो पीडीएफ है वो आप डाउनलोड कर सकते हो मेरे Telegram चैनल से। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates, और मैं बार बार आपको बोलता हूँ कि Telegram को आप ज्वाइन कर लिया करो, क्योंकि जितने भी पीडीएफ होते हैं, नोटिफिकेशन होते हैं, या कुछ मैंने आपसे पूछना हो, अर्जेंट कुछ पूछना हो, तो वो सब मैं Telegram के ऊपर ही आपसे पूछता हूँ। इसके अलावा ट्विटर के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर भी मैसेज वगैरह हो जाते हैं, ठीक है। अगर कुछ पूछना हो तो वहाँ पर भी आप पूछ सकते हो। आजकल ईमेल जीमेल जो है वहाँ पर कईयों के मैसेज वहाँ पे शो नहीं हो रहे हैं, है ना, दिक्कत आ रही है जीमेल के ऊपर, पता नहीं सभी को आ रही है या मुझे ही आ रही है। बहुत सारी ईमेल आने के कारण हो सकता है कि ना शो हो रहे हों, मतलब बाद में शो होते हैं, कई बार शो ही नहीं हो रहे हैं, कई बार हो रहे हैं तो वो फिर आगे पीछे हो रहे हैं शो, ठीक है। तो चलिए जल्दी से मैं आपको भी बता देता हूँ क्या क्या ये हैं। तो आप मुझे ट्विटर के ऊपर भी जो है मैसेज वगैरह कर सकते हो, वहाँ पे ऑप्शन होता है मैसेज वगैरह करना, क्योंकि ईमेल आईडी नहीं, मुझे नहीं शो हो रहे हैं, ठीक है, कईयों के नहीं हो रहे हैं शो, या सभी के मुझे नहीं पता अब कौन कौन मुझे ईमेल कर रहा है, ठीक है। तो चलिए अभी जल्दी से मैं बताता हूँ, और ट्विटर का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। ट्विटर ज़्यादा ये नहीं कि आपकी ज़्यादा मेमोरी वहाँ पे लगेगी, ठीक है। एक डेढ़ एम बी का ट्विटर लाइट होता है प्ले स्टोर के ऊपर, ट्विटर लाइट, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। चलिए अब जल्दी से मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाता हूँ, जो आज की नोटिफिकेशन आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूँ। तो पहला नोटिफिकेशन जो है दोस्तों ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। तो अभी जो है मैं देख रहा था अभी, तो ये है आपका Nehru Memorial Museum and Library, autonomous body set by setup by the government of India, तीन मूर्ति तीन मूर्ति हाउस न्यू दिल्ली। तो यहाँ पे जो है एन एम एम एल में जो है ये वैकेंसी निकली हुई हैं प्रधानमंत्री संग्रहालय में। वेरियस पोस्ट, वेबसाइट इनकी ये रही Nehru memorial dot nic dot in, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हो लास्ट डेट जो है पच्चीस मार्च है, पच्चीस मार्च तक जो है यहाँ पे ये पहुँच जाने चाहिए, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है क्या है वो देख लेते हैं। तो ये है आपका एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो वहाँ पे जो खाली ब्लैंक दिख रहा है वहाँ पे आपको लिखना है application for the post of, जो भी पोस्ट, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो वहाँ पे वो लिखना है, ठीक है। उसके बाद अपनी ये सारी डिटेल आपको भरनी है और ये सब कुछ, ठीक है।
और यहाँ पे सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट्स और डेट, प्लेस, और ये application for the post of, अच्छा एनवेलप के ऊपर भी आपको ये लिखना है, ठीक है। Application for the post of जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। और आगे हम देख लेते हैं क्या क्या है यहाँ पे। तो selection test post of tentatively planned for twenty six of March two thousand twenty two, छब्बीस मार्च को यहाँ पे प्लान किया हुआ है और वो आपको बाद में बता देंगे कौन कौन सी वैकेंसीज हैं। पहली वैकेंसी की वैकेंसी की बात करें, फाइनेंस एंड ऑडिट ऑफिसर एक वैकेंसी है, नॉट एक्सीडेंट थर्टी फाइव ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपकी कैटेगरी के अनुसार आपको मिल जाएगी। क्वालिफिकेशन इसके लिए सी ए दोस्तों रखी गई है, ठीक है। एक्सपीरियंस दो साल का है आ, होना चाहिए, ठीक है। और knowledge of computer application Tally Excel का होना चाहिए आपको <clears throat> नॉलेज। इस जनरल मैनेजर की एक पोस्ट है और यहाँ पे भी थर्टी फाइव से ऊपर नहीं होना चाहिए और उसके लिए ग्रेजुएशन आपने की है तो अप्लाई कर सकते हो। साथ में जो है सात साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, ठीक है। एम बी ए डिज़ायरेबल किसमें है, एम बी ए और कंप्यूटर एप्लीकेशन है तो और भी अच्छा है। IT specialist not exceeding thirty year, तीस साल से ऊपर नहीं, बीटेक होनी चाहिए, बीटेक इन कंप्यूटर साइंस। पाँच साल का आईटी मैनेजर और इक्वलेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। Microsoft certified professional, master of computer application, working experience installation and maintenance of hardware software इसमें होना चाहिए आपका, ठीक है, डिज़ायरेबल है ये। जूनियर फाइनेंस ऑफिसर के लिए not exceeding thirty years, degree होनी चाहिए किसी भी इससे यूनिवर्सिटी से, इंस्टीट्यूट से, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, और चार साल का experience cash account and budget work in government office, PSU, autonomous body, statutory body और एनी अदर रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। जूनियर क्यूरेटर एक पोस्ट है, मास्टर डिग्री होनी चाहिए म्यूजियोलॉजी, हिस्ट्री ऑफ हिस्ट्री और रिलेटेड फील्ड्स में, और तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए museum in the government of और इन द एटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन में। Master degree history specialisation modern history India, Indian history और कंप्यूटर एप्लीकेशन। मैनेजर की है, ये भी ग्रेजुएट चाहिए, पाँच साल का एक्सपीरियंस है और मांगा गया है, ठीक है। नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन का नॉलेज होना चाहिए। इसके अलावा असिस्टेंट केयर टेकर का है, ग्रेजुएशन और पाँच साल का experience, maintenance of buildings, work experience in the government department. इसके अलावा पर्सनल असिस्टेंट है, ग्रेजुएट होने चाहिए और इसके साथ ही जो पर्सनल असिस्टेंट है उसके लिए अठारह से पच्चीस एज और ग्रेजुएशन होनी चाहिए और typing speed thirty word per minute in English, twenty five word per minute in Hindi में होनी चाहिए। इसके अलावा दो साल का experience as P S stenographer in government department और an autonomous body और एनी डिप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। किसी भी रिप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन में अगर आपका है दो साल का एक्सपीरियंस वो चल जाएगा, रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए, ठीक है।
गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या और कोई रेपुटेड ऑर्गेनाइजेशन। और इसके अलावा अपर डिवीज़न क्लर्क की दो वैकेंसी हैं, सत्ताईस साल से ऊपर नहीं होना चाहिए। इसके लिए कोई भी एक्सपीरियंस कुछ नहीं है, सिर्फ अगर आपके पास डिग्री आपके पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। देखो इसके आगे कुछ नहीं लिखा है, तो अपर डिवीज़न क्लर्क के लिए यही मुझे एक दिख रहा है यहाँ पे जो बिना एक्सपीरियंस के यहाँ पे है, है ना। तो डिग्री इसके लिए होनी चाहिए, डिग्री आप, आप, आपके पास है, ग्रेजुएशन आपने की हुई है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अपर डिवीज़न क्लर्क के लिए दो पोस्टें हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया एक नोटिफिकेशन, और पूरा नोटिफिकेशन आप देख लेना, पूरा मैंने आपको बता भी दिया है। दूसरा है आपका ई एस आई सी, ये है कर्मचारी राज्य बीमा निगम। इसमें है आपकी social security officer, manager grade two, superintendent regular basis, direct recruitment in E S I C. तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 93 हैं और ये आप देख सकते हो पे स्केल एक लाख बयालीस हज़ार तक जाएगा। इसके अलावा क्या क्वालिफिकेशन है, a degree of recognised university, degree होनी चाहिए आपके पास। प्रेफरेंस बिल भी प्रेफरेंस दी जाएगी किनको, कॉमर्स वालों को, लॉ वालों को, मैनेजमेंट वालों को। बाकी दूसरे भी आई थिंक इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, बट प्रेफरेंस फिर इनको मिलेगी, ठीक है। पहले अगर ये नहीं मिलते हैं तो फिर दूसरों को ही मिलेगी, ठीक है। बाकी एज रिलैक्सेशन आपकी कैटेगरी अनुसार आपको मिल जाएगा और यहाँ पे 12 अप्रैल तक आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आपकी यहाँ से आपको दिख जाएगा, ठीक है। वेबसाइट से आपको अप्लाई करना है और इस तरह से अप्लाई करना है, ये सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। फीस ढाई सौ रुपये है। S C S T P W department candidates, female candidates and ex service man के लिए, ऑल अदर कैटेगरीज के लिए पाँच सौ रुपये फीस यहाँ पे लगेगी, ठीक है। पूरा यहाँ पे बताया गया क्या साइज़ होना चाहिए इमेज का, और यहाँ पे syllabus preliminary exam, main exam होगा, और उसके बाद डिस्क्रिप्टिव पेपर, फिर उसके बाद जो है आपकी मेरिट जो है बनेगी इस हिसाब से, ठीक है। तो ये भी आप देख लेना, ये भी ग्रेजुएशन और अगर प्रेफरेंस अगर दूसरा है कॉमर्स वाले, कॉमर्स ही बोला था ना, आ, हाँ कॉमर्स वाले हैं तो कॉमर्स वाले तो उसके लिए अप्लाई कर ही सकते हैं। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है दोस्तों आपकी हिमाचल में directorate of fisheries Himachal Pradesh. तो ये recruitment of fisheries field assistant class four की ये वैकेंसीज हैं ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर। तो यहाँ पे सोलह वैकेंसीज यहाँ पे भरी जा रही हैं ना। एक मिनट देख लेते हैं, सिक्सटीन पोस्ट, तो सोलह यहाँ पे पोस्टें बताई गई हैं दोस्तों, दस पंद्रह सोलह, ठीक है। सैलरी कितनी मिलेगी? सैलरी आपको मिलेगी अठारह हज़ार, सेल वन अठारह हज़ार है ना, तो उसका सिक्सटी परसेंट आपको मिलेगा, यानी कि दस हज़ार आठ सौ मंथली पे आपको मिलेगा, ठीक है। जनरल की तीन है, ओबीसी की पाँच है, एससी की पाँच है, एससी बीपीएल की दो है, यूआर डब्ल्यू एफ एफ की एक है। मैट्रिकुलेशन यानी, यानी कि दसवीं आपने की है तो इसके अप्लाई कर सकते हो। फिजिकल स्टैंडर्ड, हाइट, चेस्ट इस हिसाब से आपकी होनी चाहिए, स्पीड ऑन फुट ये आपकी होनी चाहिए, ठीक है। डिज़ायरेबल में ये आप देख लो, एज अठारह से पैंतालीस, रिलैक्सेशन कैटेगरी के हिसाब से मिल जाएगी। सिलेक्शन कैसे होगा? मेरिट के हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है, ये देख लेना। और evaluation as per parameter devised, devise revise की रिवाइज होना चाहिए, चलो devised by the department personnel by number this one this one this one this one, ठीक है। पंद्रह नंबर की आपकी इवेल्यूशन होगी।
अच्छा, आगे क्या है, तो यहाँ से आपको अप्लाई करना है और यहाँ पर जो है आपकी पहुँच जानी चाहिए जो आपके नॉर्मल एरियाज़ है वहाँ तक इकतीस मार्च उनके लिए लास्ट डेट है और non schedule tribal area and from schedule tribal area उनके लिए ग्यारह अप्रैल लास्ट डेट रखी गई है। ठीक है, तो H P fisheries dot nic dot in से आप इसका फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो और इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर ये आप देख लो किस तरह से कितने कितने नंबर मिलेंगे। पचासी नंबर जो है आपको टेंथ के हिसाब से मिलेंगे आई थिंक ना। हाँ, टेंथ में जितने नंबर होंगे उसके हिसाब से आपको पिचासी में से नंबर मिलेंगे। ठीक है, और बाकी जो आपके डॉक्यूमेंट बनते हैं उनके नंबर भी आपको यहाँ पे लगने लगेंगे। तो ये फॉर्म है दोस्तों, इस तरह से आपको फॉर्म भरना है, अपना फ़ोटो यहाँ पे लगाना है, सब कुछ आपको भर देना है। जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट होंगे, candidate of signature of the candidate करना है और इसको सेंड कर देना है। कहाँ पे, तो वो आपको यहाँ पर एड्रेस दिया गया होगा। ठीक है, कहाँ पे है एड्रेस, एड्रेस यहाँ पे दिया गया होगा, ये देखो, office of the director cum warden of fisheries Himachal Pradesh Bilaspur one seven four zero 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 one. ठीक है, तो ये इस एड्रेस के ऊपर आपको ये सेंड कर देना है फिर। ठीक है, तो ये मेरिट बेस के ऊपर जिनके मार्क्स अच्छे हैं वो उसके लिए ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी भी कर दो, क्योंकि फ़ीस मुझे यहाँ पे नहीं दिख रही है, फ़ीस की कोई लगेगी फ़ीस आपने देखा तो मुझे बताना, मुझे तो फ़ीस का यहाँ पे दिखा नहीं कि फ़ीस लगेगी यहाँ पे, ये लिखी है, मैंने ध्यान नहीं दिया कि हम्म, मुझे तो फ़ीस का यहाँ पे नहीं दिखी कि फ़ीस कितनी, नहीं फ़ीस नहीं लिखी है दोस्तों, फ्री में ये फॉर्म होगा। बस जो आपके स्पीड पोस्ट के, अगर स्पीड पोस्ट बोला होगा तो स्पीड पोस्ट, ऑर्डिनरी पोस्ट बोला होगा तो वहाँ से आप कर देना, जैसे मर्जी कर देना, क्योंकि यहाँ पे लिखा नहीं है, ठीक है, कि ऑर्डिनरी पोस्ट से करना है, स्पीड पोस्ट से आप कर सकते हो। ठीक है, तो ये इस तरह से स्पीड पोस्ट आप कर सकते हो और इस फॉर्म को आप भर सकते हो ईजीली, सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, तो यही थी दोस्तों इस वीडियो में, और ये तीन नोटिफिकेशन आपको मैंने इस वीडियो में बताए हैं। और बाकी मुझे कुछ सजेशन देना है तो आप बता सकते हो कमेंट करके। बाकी सभी का पीडीएफ मिलेगा मेरे Telegram चैनल के ऊपर, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे LATEST updates के लिए। Thank you.